अगला सवाल रिचा ने पूछा है, क्या किसी शिश्य के दो गुरू हो सकते हैं? अगर किसी को दो आध्यात्मिक गुरूं से दीक्षा मिली हो, तो क्या किसी एक मार्क पर चलना बहतर होता है, या दोनों गुरूं की सिक्षाओं का पालन करना चाहिए? अगर मैं एक गुरू के दिखाए मार्क पर चलती हूँ, तो क्या मैं दूसरे गुरू का अनादर कर रही हूँ, जिन्होंने मुझे अपने मार्क की दीक्षा दी थी? तो एक गुरू के साथ होना एक आध्यात्मिक गुरू के साथ होना ये वफादारी का सवाल नहीं है लेकिन ये इमानदारी का सवाल है वफादारी और इमानदारी के बीच क्या अंतर है वफादारी उन भावनाओं से आ रही है जो आपके पास है इमांदारी का मतलब है कि आप उस उद्देश्य के प्रती समर्पित हैं जिसके लिए आप वहाँ है, जगा कोई भी हो आप किसी जगह में है, उस जगह का जो उद्देश्य है आप उसके प्रती पूरी तरह से समर्पित हैं आप वहाँ कुछ और नहीं करेंगे आप मेंसे कई लोगों के साथ ये हो रहा है आप यहां वाकई आध्यात्मिक साधना करने के लिए आये थे लेकिन आप किसी के प्यार में पढ़ रहे हैं शादी कर रहे हैं और ये सब हो रहा है कुछ न कुछ होगा या तो आपको सिरदर्द हो जाएगा या आपको कमर दर्द हो जाएगा या आपके सिर में एक कीड़ा घुश जाएगा या आपका दिल ऐसे धड़केगा कई सारे चीज़ें होंगी जीवन आपको ये समझ नहीं आता है कि आप जिस उदेश्य के लिए वहां है उससे भटकना बस इमानदारी की कमी का सवाल है क्या इसका ये मतलब है कि मुझे उनमें से कोई भी चीज़ नहीं करनी चाहिए आपको एक सचेतन चुनाव करना चाहिए कि आप इसलिए यहां आए हैं एक आध्यात में केंदर के इर्द गिर्द जीवन बनाने के लिए मुझे इससे कोई दिक्कत नहीं है मैं हर किसी से पूरी तरह धदकने की उमीद नहीं कर रहा हूँ लेकिन आप यहां धदकती आग के साथ आए और फिर आपने और फिर आपने समझोता कर लिया ये इमानदारी में थोड़ा फेर बदल हुआ वफादारी एक अलग चीज है इस काम में वफादारी की कोई जरूरत नहीं है तो आप जो भी हों अगर आप यहां थे और आप कहीं और चले गए और संघर्ष कर रहे हैं कृपया संघर्ष मत कीजिए मुझे फेक दीजिए और आप जहां भी हैं बस वही कीजिए क्योंकि आप कहीं और चले गए हैं इसी से ये साबित होता है कि किसी ने किसी तरह से चाहे किसी भी वज़ा से इसने यहां काम नहीं किया तो आप कहीं चले गए कम से कम वहां आप अच्छे से कीजिए जब तक आपका विकास हो रहा है मुझे क्या समस्या है या अगर आप कहीं और थे और अब आप यहां है और आप यहां संघर्ष कर रहे हैं उस बकवास को फेक दीजिए जो आप कहीं और से उठा कर लाए हैं और वो कीजिए जो आपको करना चाहिए क्योंकि ये कुछ ऐसा है नारियल के भगीचे होते हैं और आम के भगीचे होते हैं आप ऐसा नहीं करते कि एक नारियल के भगीचे में जाकर वहां से एक पेड उखाड लें और उसे पहाड के उपर लगा दें वो एक महीने भी जिन्दा नहीं रहेगा वो वहाँ काम नहीं करता वो केवल यहीं काम कर सकता है नहीं आप एक आम के पेड़ को ले जाकर रिगिस्तान में लगा सकते हैं यह काम नहीं करेगा तो आप एक जगह से दूसरी जगह चले गए इसी से थाबित होता है कि या तो आपने खुद के चुनाव से या किसी और मजबूरी से या शायद गुरू की मृत्यू हो गई है या मैं मर गया हूँ जब वो होगा जब आपको कहीं और जाने की जरूरत महसूस होती है तो वहां खुद को पूरी तरह से समर्पित कीजिए वो चाहे जहां भी हो क्योंकि आप इस जगह पर होकर उस जगह से पोशन नहीं पा सकते या ऐसे काम नहीं करता क्या इसका ये मतलब है कि आप किसी का अनादर कर रहे हैं नहीं देखिए ये कुछ ऐसा है आपकी एक माँ है उन्होंने आपका ख्याल रखा आप उनसे बहुत प्यार करते थे लेकिन किसी वज़े से उनका देहान्त हो गया अब आपकी चाची आई है या शायद आपकी पतनी या शायद आपकी पडोसन या शायद कोई और मान लीजिये की चाची क्योंकि दूसरी चीजें भावनाई जागरुथ करेंगी जिनने हम इस सवाल से शांत नहीं कर सकते अब आपकी चाची आपका खयाल रख रही हैं लेकिन आप अपनी मा से प्यार करते हैं लेकिन आपको वो खाना खाना होगा जो आपकी चाची आपको परोस्ती है आप अपनी मा का परोसा खाना नहीं खा सकते इससे फर्क नहीं पड़ता कि आपको उनकी कितनी याद आती है, आपको उनसे कितना प्यार है, आप उनसे प्यार कर सकते हैं, उनका सम्मान कर सकते हैं, सब कुछ, लेकिन आपको अपनी चाची के हाथ का खाना खाना होगा, वरना आपको पोशन नहीं मिलेगा, बात इतनी सीधी है, तो अगर आप यहां से चले आप वहाँ बैठ कर मुझसे प्यार कर सकते हैं, मेरे प्रती सम्मान और आदर रख सकते हैं, ताकि आपका जमीर थोड़ा शांत रहे, क्यूंकि मैं चाहता हूँ कि वो जल्दी शांत हो जाए, क्यूंकि ये जीवन बहुत लंबा नहीं है, ये बहुत छोटा जीवन है, आप बकवासी संभालते रहेंगे, तो मंजिल तक कप पहुचेंगे, इसे जल्द से जल्द शांत कीजिए, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, आप मुझसे प्यार कर सकते हैं, दोनों ही तरीके से मुझे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन किसी तरह इसे शांत कीजिए, और उस पर ध्य जो आपको करना है, लेकिन अगर आप कहीं और से यहां आए हैं, तो वही बात लागू होती है, आप किसी के भी प्रती जितना चाहे उतना प्यार और सम्मान रख सकते हैं, मैं तो कहूंगा कि उसे दुनिया में हर किसी के प्रती रखिये, मैं आपसे कह रहा हूँ, अगर आप आप सड़क पर चलते हैं क्यूंकि मैंने लोगों को ऐसा करते देखा है वे यूँ चल रहे होंगे अचानक कोई कहता है मैं कहता हूँ बेकार है ये आप के लिए काम नहीं करेगा कि अगर आप सद्गुरु को देखते हैं तो आप ऐसे हैं वरना आप ऐसे हैं ये काम नहीं करने वाला इस तरह से कोई भी आध्यात्मिक मार्ग आपके लिए काम नहीं करेगा किसी न किसी रूप में आपको हर किसी में उसी गुण को देखना होगा आदमी औरत बच्चा गधा मैं खास तोर पर गधे को चुन रहा हूँ गधा, गाए, कुत्ता, पेड, पत्थर अगर आप वाकई हम पहले सवाल पर वापस जा रहे हैं अगर आप वाकई में निश्चित रूप से उनके साथ बैठे हैं ठीक है? फिर आपको हर चीज में उन्हें ही देखना चाहिए आपको हर चीज के साथ ऐसे व्यवहार करना चाहिए जैसे वो सद्गुरु हो फिर कोई समस्या नहीं है तो आप कहा हैं, आप कौन से अभ्यास कर रहे हैं? जब बात अभ्यासों की आती है तो जैसा मैंने कहा, अब आपकी मा जा चुकी है, आप अपनी चाची के घर में हैं, आपको वो खाना खाना होगा जो वो परोस्ती हैं, आप अपनी मा से जितना चाहे उतना प्यार कर सकते हैं, कोई आपको रोक नहीं सकता, लेकिन आपको उसी खाने को खाना होगा और खुद इतना सा जीवन है। भावनाओं की इतनी सारी गुथियों के साथ आप कहां जा पाएंगे। आप कहीं और चले गए, इसी से साबित होता है कि किसी चीज ने आपके लिए काम नहीं किया। आप जहां कहीं भी चले गए हैं, कम से कम वहां इसे सफल बनाईए। जब आप यहां थे तब आप सोच रहे थे कि बाहर कैसे निकलें। अब आप कहीं और हैं और सोच रहे हैं कि मुझे यहां होना चाहिए था। ऐसा मत कीजिए। जब आप कोई जगा छोड़ देते हैं तो आप चाहे जहां भी जाएं कम से कम वहां इसे कारगर बनाईए। बस अपने प्रयास को मत छोड़िए। बस यही माइने रखता है। जब आप अपना प्रयास छोड़ देते हैं मैं आपसे बहुत ज्यादा निराश हो जाता हूँ। हाँ, अगर आप चले गए और आपका प्रयास अभी भी तीवर है तो मुझे फर्क नहीं पड़ता, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, यह मेरे लिए कम तकलीफ है। अगर आप जी जान से प्रयास कर रहे हैं और आप चले जाते हैं, मिरे लिए अच्छा है। अगर आप प्रयास छोड़ देते हैं, तो यह जीवन आपके लिए व्यर्थ कया, मेरी मेहनत व्यर्थ कई। ऐसा मत कीजिए। प्रयास